तो भाई आप लोगों के लिए बात करेंगे इस वीडियो के अंदर जो ग्रुप सी की भर्ती में सामाजिक आर्थिक आधार के अंकों का दो बार मिलेगा लाभ। यानी कि भाई आप लोगों को जो ग्रुप सी की भर्ती होगी उसके अंदर जो सामाजिक आर्थिक अंक हैं भाई उनका दो बार आप लोगों को लाभ मिलेगा भाई। एक बार अब मिलेगा, एक बार जब आप लोगों के लिए सी ग्रुप की जब भर्ती होंगी भाई उसके आधार के ऊपर भी आप लोगों को जो है जो पाँच नंबर है भाई उनका लाभ है जो वो मिलेगा भाई। यानी कि दो बार आप लोगों को पाँच नंबरों का जो आर्थिक लाभ है वो दिया जाएगा भाई। जो मान लो कि भाई आपकी जो 95 नंबर की परीक्षा होती है भाई, पचानवे नंबर की जो परीक्षा होती है, तो भाई उसके बाद भाई जो आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा पाँच नंबर हैं तो इन पाँच नंबरों को मिलाकर ही आप लोगों की जो परीक्षा है भाई वो सौ नंबर की होती है पूरी पूरी। तो इसके अलावा भाई पचानवे के जो पचानवे नंबर की परीक्षा है, इसके अलावा जो ये पाँच नंबर है भाई आप लोगों के लिए, इनका जो लाभ है भाई आप लोगों को दो बार ही इस परीक्षा के अंदर है जो वो पाँच नंबरों का लाभ मिलेगा भाई। वो लाभ है जो वो किसको मिलेगा भाई, इसका भी पूर इसकी है जो भाई पूरी बात बताएंगे आप लोगों को। जिसके घर में नौकरी नहीं है या जिसके माता पिता नहीं है भाई, उन लोगों को इन नंबरों का है जो वो आर्थिक लाभ दिया जाएगा भाई। सामाजिक आर्थिक आधार के सीईटी में पाँच परसेंट चयन में दो पॉइंट पाँच अंक मिलेंगे भाई आप लोगों को। जो ग्रुप सी की मान के चलो भाई, जैसे हरियाणा पुलिस या ग्राम सचिव की परीक्षा होगी भाई, उसके अंदर भी आपको दो पॉइंट पाँच परसेंट अंक हैं वहाँ पे भी मिलेंगे। और दो पॉइंट पाँच परसेंट जो अंक हैं भाई, जो अब सीईटी का रिजल्ट आएगा, यानी कि आपको जो सीईटी रिजल्ट है भाई पंद्रह दिसंबर के लगभग जारी किए जाने की संभावना है भाई, आप लोगों को उसके अंदर भी जो ढाई परसेंट अंक हैं भाई वो देने दिए जाने का लाभ आप लोगों को मिलेगा भाई। जिसके घर पे नौकरी नहीं या माता पिता नहीं है भाई, उन लोगों को इस चीज़ का जो आर्थिक अंक लाभ है भाई वो दिया जाएगा भाई। सीट बत्तीस हज़ार पदों के ऊपर भाई जो भर्ती की प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है भाई, यानी कि बत्तीस हज़ार पदों के ऊपर ही भर्ती होंगी भाई, इससे ज़्यादा भी हो सकती है भाई। अभी तक तो बत्तीस हज़ार पद ही मान के चल लो कि भाई बत्तीस हज़ार पदों के ऊपर भर्ती आप लोगों की होगी भाई। किन किन पदों के ऊपर भर्ती होगी भाई, इसके ऊपर भी हम एक वीडियो लेके आएंगे कि भाई जैसे हरियाणा पुलिस के अंदर छः हज़ार भाई, ग्राम सचिव के अंदर दो या तीन हज़ार, क्लर्क के अंदर पाँच या छः हज़ार पदों के ऊपर भाई इसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी भाई, इन सब पदों के बारे में आपको पूरी डिटेल से एक वीडियो है जो वह करवाई जाएगी भाई आप लोगों के लिए कि उसके अंदर आप लोगों की क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, उसका चयन है जो वो कैसे होगा भाई। और अभी तक ये भी एक दुविधा है बच्चों के सामने, कुछ बोल रहे हैं कि भाई क्वाली, क्वा, जो सीईटी एग्जाम है वो क्वालिफाई किया जाएगा, कुछ बोल रहे हैं कि चार परसेंट ही जो बच्चे जो फॉर्म निकलेंगे भाई उसके आधार पर बुलाए जाएंगे। अभी तक ऐसी कोई स्थिति है भाई जो स्पष्ट नहीं, हरियाणा सरकार बोल रही है जितने भी पद आएंगे भाई उसके चार गुना बच्चों को ही बुलाया जाएगा, यानी कि एक्स्ट्रा बच्चों को नहीं बुलाया जाएगा। जो चार परसेंट बच्चे होंगे भाई एक्स्ट्रा, उन बच्चों से पूछा जाएगा कि आप लोगों को ये जॉब करनी है या नहीं करनी है, इसके आधार पर उन बच्चों को जॉब दी जाएगी भाई। जो सामाजिक आर्थिक आधार पर पाँच परसेंट अंक जोड़े जाएंगे, यानी कि पचानवे परसेंट अंक का सीटी वह पाँच फीसदी अंक हैं जो वो सामाजिक आर्थिक आधार पर दिए जाएंगे भाई। दूसरा, ग्रुप सी में चयन के समय पात्रता उम्मीदवारों को ढाई परसेंट अंकों का लाभ मिलेगा भाई। ऐसे में इस श्रेणी में आने वाले उम्मीदवारों को भर्ती में दो बार है जो वो इसका लाभ दिया जाएगा भाई। जो सीईटी परीक्षा हुई थी भाई, सात पॉइंट पाँच तीन लाख युवा बैठे थे भाई, यानी कि टोटल ग्यारह पॉइंट चालीस लाख बच्चों ने फार्म भरा था, उसमें से दस लाख बच्चों ने एडमिट कार्ड थे वो डाउनलोड किए थे भाई, और दस लाख में से भी सात पॉइंट पाँच तीन लाख युवाओं ने ही जो परीक्षा थी भाई वो दी है। इसमें से पंद्रह से बीस परसेंट परीक्षार्थियों को ही यह लाभ मिलेगा, जो पाँच परसेंट अंक है भाई, पंद्रह से बीस परसेंट अभ्यर्थियों को ही इसका लाभ है जो वो दिया जाएगा भाई। जो ग्रुप डी के लिए सीईटी होगा भाई वो फरवरी के अंदर ही आप लोगों का करवाया जाना संभावित है भाई। ये HSSC चेयरमैन साहब ने भी बोला था और हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर के द्वारा भी बयान दिया गया था कि जो CET Group D की परीक्षा होगी भाई वो यानी कि फरवरी माह के अंदर आप लोगों की आयोजित है जो वो करवा ली जाएगी भाई। करीब इसमें से करीब बाईस हजार पदों पर भर्ती होगी भाई। खास बात यह है कि ग्रुप डी में सीईटी से ही मेरिट के आधार पर पदों की भर्ती होगी भाई। जो ग्रुप डी का पद होंगे भाई उसके अंदर एक ही आप लोगों का एग्जाम है जो वो लिया जाएगा भाई, कोई दो एग्जाम नहीं लिए जाएंगे भाई। उसके अंदर भी सामाजिक आर्थिक अंकों के अंकों हैं जो वो दिए जाएंगे भाई। ये नहीं है कि उसके अंदर दो बार दिए जाएंगे, एक बार ही आप लोगों को दिए जाएंगे और उसी के आधार पर आप लोगों की जो मेरिट लिस्ट होगी भाई वो ऐड की जाएगी और उसी के आधार पर आप लोगों का जो चयन है वो किया जाएगा भाई। ग्रुप डी है भाई उसके अंदर भी आप लोगों की जो परीक्षा होगी भाई वो पचानवे अंकों की होगी भाई, यानी कि जो पाँच परसेंट एक्स्ट्रा नंबर है वो एक बार ही जोड़े जाएंगे। जो ग्रुप सी के लिए होगा भाई इसके अंदर जो बच्चे हैं भाई उनको दो बार इस सामाजिक आर्थिक अंक का भाई दो लाभ इसका, दो बार इसका जो लाभ है वो दिया जाएगा भाई। जो आंसर की है भाई वो आने वाले एक सप्ताह के अंदर आप लोगों के लिए जारी कर दी जाएगी भाई। तो भाई डी ग्रुप के साथ ही आप लोग बात कर लेते हैं भाई जो Relevel By Unacademy इंडिया की नंबर वन बेस्ट अकेडमी है भाई, इसके बारे में। यहाँ पर भी आप घर बैठे जॉब कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं भाई। और इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं, अपनी जीमेल आईडी के माध्यम से ही ये लॉगिन होगा और जॉब करने का सुनहरा अवसर है जो आप लोगों को वहाँ से मिल, यहाँ से मिल जाएगा भाई। और जो अभी तक बच्चों ने यहाँ पर एग्ज़ाम देकर जॉब ज्वाइन की है, लगभग एक लाख प्लस बच्चों से भी ज़्यादा यहाँ पर घर बैठकर जॉब है जो वो कर रहे हैं भाई आज के टाइम पे भी। तो आप भी Relevel By Unacademy के साथ ज़रूर जाएं भाई, आप लोग भी वहाँ पर जॉब करने का सुनहरा अवसर है जो आप लोगों को भी मिल जाएगा। जो इसका लिंक है भाई वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भाई। Thank you दोस्तों।